कानपूर के सबसे बड़े आस्था के केंद्र बाबा आनिंदे स्वर मंदिर के पूर्व महांत और स्री पंच दस नाम जूना अखाड़ा के महा मंदलिश्वर स्यामकिरी महरास का निधन हो गया उन्होंने लंबी बिमारी के बाद देहरत उनके अस्पताल में अंतिम सांस ली उनको कानपूर के बाबा घाट इस्थित आस्रम में मंगलवार को सोभा यात्रा के बाद भू समाधी दी जाएगी आपको बतादे स्री पंच दसनाम जूना अखाड़ा प्रबंध समीति पर्मठ के ओर से पत्र जारी कर उनके निधन की जानकारी दी गई जुना अखाडा की योर से पर्मत मंदिर में तैनात महंत अरुन भारती ने बताया कि पर्मत मंदिर के पीठा दी स्री 108 महा मंदलेश और स्यामगिरी महराज को लंबे समय से सांस लेने में दिक्कत थी वही मंगलवार तक मंदिर के पड़ भी बंद रहेंगे आपको बता दे कि पुस्पांजली और समाध के दोरान जुना अखाडा के राष्ट कदाधिकारी वार संत समाज बड़ी संख्या सोभा यात्रा में शामिल हो सकते हैं उनके निदम की सूचना मिलते ही पर्मत मंदिर सही सहर भर के भक्तों में शोक की लहर दोड़ गई वहीं संत समाज ने उनके लिए सवधांजली अर्पित कर उन्हें याद किया प्यूरो रिपोर्ट आई पियन